नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज के 28 जनवरी 2023 और देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हमारे पास में दो इश्यूज हैं। पहला इशू Mental Health से रिलेटेड है, दूसरा इशू जो माइग्रेंट्स हैं उनके डेटाबेस को अपडेट और डेटाबेस को तैयार करने से रिलेटेड है। तो ऐसे में दो आर्टिकल्स हैं, दोनों को देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है stigma scatters in the light. Article को लिखा है इंदु भूषण जी ने। इनका यह कहना है अगर हम न्यूज़पेपर को उठा करके देखें तो कभी ना कभी ये देखते हैं कि हाँ जी हेडलाइंस बड़ी डिस्टर्बिंग होती है, सुसाइड के केसेस आते रहते हैं। वैसे देखा जाए तो इंडिया में, इंडिया के जो सोशो इकोनॉमिक लेवल के जितने भी कंट्रीज हैं ना वर्ल्ड में, उनके कंपैरिजन में इंडिया में सबसे ज़्यादा सुसाइड के केसेस आते हैं। अगर डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग देखें तो इंडिया में एक लाख जनों पर लगभग ट्वेल्व पॉइंट नाइन इंडिविजुअल्स जो हैं वो सुसाइड करते हैं। ठीक है, ये दो हज़ार उन्नीस का डेटा है। जबकि रीजनल एवरेज की बात करें साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंट की, तो वहाँ पर टेन पॉइंट टू है। ग्लोबल एवरेज की बात करें तो नाइन है। तो कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो इंडिया में सुसाइड की रेट ज़्यादा है। दूसरी तरफ पंद्रह से उनतीस साल के जो यूथ होते हैं उनमें अगर देखा जाए तो उसमें भी एक लीडिंग कॉज बन के इमर्ज हो रहा है सुसाइड। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है? देखो, ये है Mental Health का प्रॉब्लम। जब एक इंडिविजुअल बहुत ज़्यादा प्रेशर, एंजाइटी, स्ट्रेस इनका सामना करता है सिचुएशंस की वजह से, तो और उसको प्रॉपरली हैंडल नहीं कर पाता, तो एक ही तरीका बचता है एस्केप करना, निकल पड़ो। तो वो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सुसाइड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। ठीक है, तो ये जो हम कह रहे, कह रहे हैं ना सुसाइड वाला केस, ये तो एक कहता है ना कि आइसबर्ग है, मतलब एक बर्फ़ का बड़ा सा एक सब्सटेंस जो कि पानी में डूबा हुआ है, जिसका नाइन नाइन्टी परसेंट हिस्सा तो पानी के नीचे है और वन परसेंट जो हमें दिखाई दे रहा है वो पानी के ऊपर है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो बोले ये Mental Health का इशू सुसाइड से अटैच करके ही मत देखो, बहुत बड़ा एक आपको हमारी सोसाइटी का ग्रुप मिलेगा जो कि Mental Health क्राइसिस का सामना कर रहा है। फिर उसके बाद में सवाल ये आता है कि सबसे ज़्यादा वल्नरेबल कौन है, तो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है वुमेन। ठीक है, हमारे समाज की जो औरतें हैं वो बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करती हैं। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो मेंटल डिसऑर्डर्स भी सबसे ज़्यादा वुमेन में ज़्यादा दिखाई देते हैं एज़ कंपेयर टू मैन। अब देखो पिछले दो सालों की, अगर दो तीन सालों की हम बात करें तो पेंडेमिक ने इस एंजाइटी को, इस टेंशन को, इस प्रॉब्लम को और बढ़ा दिया है। कैसे? डिप्रेशन के केसेस अट्ठाईस परसेंट राइज हो गए, एंजाइटी के केस छब्बीस परसेंट राइज हो गए। ये टाइम था twenty twenty, twenty twenty one pandemic peak year. ये चीज़ लेंसेट के द्वारा ये चीज़ हाईलाइट की गई है कि ऐसा कुछ अभी देखने को मिल रहा है। और ज़्यादा जो स्ट्रेस है वो यंगर एज ग्रुप में देखने को मिल रही है, कारण कि जॉब को लेकर के और किसी भी तरीके से करियर को लेकर के अनसर्टेनिटी और एक डर का माहौल बहुत ज़्यादा बना है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा एक स्ट्रेस का माहौल बन गया। इसके अलावा छोटे बच्चों की बात करें, उनकी स्कूलें बंद हो गई, सोशल आइसोलेशन में वो चले गए, तो उनको भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस का सामना करना पड़ा है। तो ये एक कहता ना कि बाई प्रोडक्ट मिला है कोविड का। तो ये चीज़ें क्या शो करती हैं कि Mental Health को हमें अटेंशन देना ज़रूरी है। इसके अलावा आजकल देखा जाए तो जब से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का ज़्यादा एक्सेस शुरू हुआ है तब से कुछ खास किस्म की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है ना, उनको ज़्यादा एक्सेस करने की वजह से स्ट्रेस और Mental Health के इश्यूज आ रहे हैं। क्योंकि वो सोशल मीडिया क्या करता है, आपको फेस टू फेस रिलेशनशिप से डिस्ट्रैक्ट करके आपको ऑनलाइन ले जाता है, और ऑनलाइन ले जाने के बाद में आप वहाँ पर अपने आप को एक जो होता है ना कि सेल्फ एस्टीम्ड थॉरो एनालिसिस, मतलब सोसाइटी में देखो, मिलो, बातें करो, खुद को एनालाइज करो, हम कैसे प्रोग्रेस कर सकते हैं, वो चीज़ें हट करके और रिलेशनशिप चली गई किस पे, सारा ऑनलाइन चला गया। तो इस चक्कर में क्या हो गया, प्रॉब्लम्स बढ़ती चली जा रही हैं। तो यहाँ पर ज़रूरी है कि एक इंडिविजुअल को हम सोशल मीडिया से दूर करें। इसके लिए एक प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए, प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन होना चाहिए उस प्लानिंग का, जिससे कि face to face relationship revival की तरफ जाए। ज़्यादा से ज़्यादा टाइम इन्वेस्टमेंट अगर इंटरेक्शन में जाए तो physically one to one interaction में आए, बातचीत कर करा करके एक दूसरे के सामने बैठ करके, तो जाके ये प्रॉब्लम्स हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ठीक है, नहीं तो क्या होता है, हम एक सोशल मीडिया पोस्ट देखी तो उसके साथ खुद को कंपेयर कर दिया, और नीचे फिर स्क्रॉल डाउन किया दूसरी सोशल मीडिया पोस्ट आ गई तो उसके साथ कंपेयर कर दिया। तो ये सारी चीज़ें फिर हमारी एंजाइटी लेवल को बढ़ाती चली जाती हैं। ठीक है, एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि किसी भी समाज में जितने भी सोशियो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ हैं उतना ही ज़्यादा वहाँ पर प्रॉब्लम्स ज़्यादा दिखाई देती है हेल्थ, अगर Mental Health की हम बात करें। और हमारे समाज की अगर बात करें तो हमारे तो आपको पता है गरीबी ज़्यादा है। गरीबी और ये जो मेंटल इलनेस है ना, इसका एक गजबी रिलेशनशिप है जिसको विशियस साइकिल ऑफ डिसएडवांटेज हम बोलेंगे। कैसे एक बंदा अगर गरीबी में है तो उसकी Mental Health सही होना बहुत दूर की बात होती है, क्योंकि वो कुछ ना कुछ स्ट्रगल लाइफ में करता रहता है। तो इसकी वजह से वो फिर Mental Health अच्छी नहीं होगी तो फिर उसके यहाँ पर कमाई के साधन भी नहीं बढ़ पाएंगे। जब जब आप मेंटली सेट होगे, फिट होगे, तभी जा करके तो चीज़ें काम करेंगी ना। तो उस तरीके से गरीबी mental health illness, mental illness को बढ़ाती है और मेंटल मेंटल इलनेस गरीबी को बढ़ाती है। तो ये एक विशियस साइकिल चल पड़ता है जो कि प्रॉब्लम क्रिएट करता है। दूसरी हमारे यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आती है, स्टिग्मेटाइज कर रखा है Mental Health को। कोई ये कहे कि यार मेरे दिमाग में इस, इस तरीके की चीज़ें आती है तो हम उसको पागल बोल देते हैं, उसको डिस्क्रिमिनेटरी बिहेवियर देना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे में कोई इंडिविजुअल अगर स्ट्रगल कर भी रहा है ना Mental Health के साथ में, तो उस इंडिविजुअल को कोई सपोर्ट नहीं मिलता है, तो ऐसे में और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो हमें एक सोशल सपोर्ट स्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत है। एक ये जो पुअर्टी और मेंटल इल हेल्थ का जो विशियस साइकिल है इसको तोड़ना होगा। इसके अलावा जो समाज में इनइक्वालिटीज़ हैं जिसकी वजह से एक इंडिविजुअल स्ट्रेस में चला जाता है, या सोशल पोलराइजेशन जिसमें कास्ट के नाम पर या क्लास के नाम पर डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, उसको हमें करेक्ट आउट करने की ज़रूरत है। और ये चीज़ें क्या है हमारे समाज में बहुत ज़्यादा फैली हुई हैं, तो ऐसे में हमें समझ के आगे चलना होगा। तो अर्जेंट नीड है कि हम एक होल ऑफ सोसाइटी को तैयार करें जो कि एक जो मेंटली हेल्थ क्राइसिस को सामना कर रहे इंडिविजुअल्स हैं उनको प्रोटेक्ट कर सकें, जिनकी वेलफेयर को हम प्रमोट कर सकें, प्रोटेक्ट कर सकें और उनकी हेल्थ केयर के बारे में हमें पता हो तो उसके हिसाब से हम उनको सही से ट्रीट भी कर सकें। तो इसके लिए राइटर जो हैं वो चार पिलर्स बता रहे हैं। फर्स्ट पिलर तो ये बता रहे हैं कि हमारे दिमाग में जो स्टिग्मास है ना कि हाँ Mental Health अगर किसी की अच्छी नहीं है तो उसको हम पागल कर देते हैं, उसके मजाक उड़ाने शुरू कर देते हैं, उसको अलग ही नज़रिए से देखना शुरू कर देते हैं। तो बोला इस डीप स्टिग्मा को हमें ख़त्म करना होगा। पेशेंट्स जिससे क्या है टाइम पर अपनी प्रॉब्लम को ओपन ओपनली सबसे शेयर कर सकें या फिर ओपनली जा कर के डॉक्टर से अगर ट्रीटमेंट लेना चाहे तो ट्रीटमेंट ले लें, उनको कहीं पर भी शर्म वाली महसूस नहीं हो, कमज़ोर महसूस ना करें। इससे क्या होगा, उनको बेनिफिट मिलेगा। जैसे कि अभी रिसेंट दो केसेस बता रहे हैं, एक तो दीपिका पादुकोण का केस बता रहे हैं, बोला बहुत ज़्यादा ये बंदे अभी रिसेंट टाइम में स्ट्रेस वाले सिनेरियो से निकल रही है, तो ऐसे में इनको मतलब खुद ने पब्लिक में आकर के बताना कि भाई मेरे साथ ये प्रॉब्लम हो रही है। सेम चीज़ बोल रहे हैं राइटर कि मेरी बेटी देविका भूषण जो कि कैलिफोर्निया यूएस में एक डॉक्टर सर्जन की तरह काम कर रही हैं, तो उन्होंने भी अपनी वर्किंग स्ट्रेस के बारे में अब ओपनली बताया कि किस तरीके से Mental Health issues का हम सामना कर रहे हैं। तो ये जो बताने की ताकत है ये तब आती है जब समाज में माहौल कंड्यूसिव हो। अब माहौल में ही ऐसा लगे कि भाई बेइज्जती होगी, लोग मज़े उड़ाएंगे, तो बोलने से कोई भी फिर कतराएगा। तो ये एक चीज़ हमें ठीक करनी होगी। दूसरा पिलर राइटर बता रहे हैं कि Mental Health जो है वो पब्लिक हेल्थ प्रोग्राम्स में एक इंटीग्रल पार्ट के तौर पे चलानी चाहिए। जैसे कि सरकार कोई भी अगर प्रोग्राम चला रही है, जैसे आयुष्मान भारत स्कीम है या कोई भी, तो उसमें Mental Health पर अटेंशन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा हेल्दी लाइफस्टाइल प्रमोट करो, ठीक है। जो भी रिस्क वाले ग्रुप्स हैं, आपको ये पता पड़ेगा जब आप सर्वे करोगे टाइम टू टाइम कि कौन-कौन इंडिविजुअल ज़्यादा वल्नरेबल है Mental Health इलनेस को आ, मतलब के शिकार होने के, तो उनको आप टाइमली ट्रेंड करो। इसके अलावा टाइम टू टाइम काउंसलिंग होनी चाहिए जिससे कि कोई भी अगर स्ट्रेस में अगर जा रहा है तो उनको आप सेटल कर सको। इसके अलावा स्कूल्स में इस पर ज़्यादा एम्फेसिस देने की ज़रूरत है, क्योंकि छोटे बच्चे अगर स्ट्रेस में आते हैं तो वो फिर मैनेज नहीं कर पाते हैं स्ट्रेस को, तो उनको ज़्यादा एक केयर की ज़रूरत होती है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो स्पेशल अटेंशन देनी चाहिए हाईली वल्नरेबल जो Mental Health इशू से ग्रसित लोग हैं उन लोगों को, जैसे कि migrant worker, unemployed youth, sexual violence और डोमेस्टिक वायलेंस के जो विक्टिम्स हैं, या पर्सनल जो फोर्सेस में काम कर रहे हैं, या फिर वो इंडिविजुअल जो डिफिकल्ट कंडीशंस में काम कर रहे हैं, उनको यूँ लगता है कि हमारी ज़िंदगी ही बहुत ज़्यादा जहन्नुम वाली हो गई है, तो उन लोगों को एक सपोर्ट की ज़रूरत रहती है। तो दो पिलर हो गए। तीसरा पिलर आ जाता है आपका कि एक स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की ज़रूरत है Mental Health केयर एंड उसके ट्रीटमेंट के लिए। देखो अभी अगर देखा जाए तो स्टिग्मा क्यों है, क्यों लोग मज़े लेते हैं, क्योंकि टाइम पे डॉक्टर ना मिलना, टाइम पे इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सेसिबिलिटी ना होना, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि लोग जल्दी से अपनी प्रॉब्लम को एक्सपोज या ओपन नहीं करते हैं। आज के टाइम पर हमारे देश की अगर बात करें तो जितने भी लोग मेंटल, मेंटल इलनेस का सामना कर रहे हैं ना, उनमें केवल ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट ही ऐसे लोग हैं जिनको एडिक्वेट ट्रीटमेंट मिल रहा है। और ये बहुत बड़ा कारण है हमारे यहाँ पर कि इनएडिक्वेट रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, इनको एक्सपेंड करना ज़रूरी है। दूसरी तरफ गवर्नमेंट जितना भी हेल्थ के लिए जो बजट इशू करती है, वैसे देखा जाए तो हेल्थ के लिए एडिक्वेट बजट नहीं है गवर्नमेंट भी जितना एलोकेट करती है, पर उसमें भी अगर देखें तो पूरे हेल्थ बजट का केवल दो परसेंट ही मेंटल इश्यूज़ के लिए आप एलोकेट करते हो, जो कि जी ट्वेंटी कंट्रीज़ में सबसे कम है। तो बोला इस पर भी हमें इम्प्रूव करना होगा। जैसे कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि हमारे यहाँ पर इनएडिक्वेसी देखो कि न्यूयॉर्क सिटी जो है यूएस की, वहाँ पर जितने जो साइकेट्रिस्ट है ना, उनकी अगर बात करें तो उतने साइकेट्रिस्ट तो हमारे पूरे देश में है। अब आप देख लो कितने कम है, वहाँ एक सिटी में है। दूसरा अगर देखा जाए तो director general of one of the central arm police forces ने से जब बातचीत हुई राइटर की, तो इनके द्वारा ये बताया गया, बोला तीन लाख के लगभग स्ट्रॉन्ग वर्कफोर्स हमारे पास में, उनके लिए केवल दो मेडिकल हेल्थ स्पेशलिस्ट अवेलेबल। अब आप देख लो कि कितना ज़्यादा अवेलेबिलिटी की कमी है। पांचवा जो सजेशन है that is कि मेंटल हेल्थ सर्विसेज को अफोर्डेबल बनाना ज़रूरी है। भाई सीधी सी बात है कि आप सजेस्ट, आप जो पांचवा नहीं चौथा, कि जो भी आप काम कर रहे हो, जो भी आप समाज में बेनिफिट देना चाह रहे हो, तो उनके लिए एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी तो होनी चाहिए, अफोर्डेबिलिटी भी होनी चाहिए। जैसे ये आयुष्मान भारत स्कीम है तो उसमें कवर किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा जो मेंटल हेल्थ कंडीशन से रिलेटेड जो भी वल्नरेबिलिटीज़ है, जो इश्यूज है, उनको कवर करना चाहिए। इसके अलावा प्राइवेट सेक्टर में जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं वो भी क्या है, कुछ रेस्ट्रिक्टेड मेंटल हेल्थ कंडीशंस को ही इन्वॉल्व इंक्लूड करके रखती हैं अपनी पॉलिसी में, बोलो उसको एक्सपेंड करना ज़रूरी है। डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से देखें तो मेंटल हेल्थ मेडिकेशन जो है वो असेंशियल मेडिसिन में आपको इंक्लूड करनी चाहिए। इसके अलावा एक कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी मेकिंग होनी चाहिए, टाइम टू टाइम उसका रिव्यू होना चाहिए, time to time financial allocation होनी चाहिए, तब जाकर के ये जो प्रॉब्लम है ये खत्म होगी। नहीं तो क्या होगा कि गरीबी की वजह से मेंटल स्ट्रेस, मेंटल स्ट्रेस की वजह से गरीबी, तो ये गरीबी वाले मुद्दे को भी एक प्रॉब्लम के तौर पे देखा जा रहा है, इसको हमें सॉर्ट आउट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये हम समझते हैं। तो कुल मिलाकर के डब्ल्यू एच ओ के फर्स्ट डायरेक्टर जनरल, ठीक है, ब्रॉक चिसोल्म, ठीक है, उनके द्वारा क्या कहा गया था कि there is no health without mental health. जब तक आप अपने दिमाग से शांत नहीं हो तब तक आप अपने शरीर को कैसे मेंटेन कर पाओगे। तो ये सा-, ये पचास साल पहले की कही हुई बात भी आज भी रेलेवेंट है। तो बोले इस पर हमें ध्यान देना होगा। हम जो हेल्थ इश्यूज़ की बात करते हैं उसमें मेंटल हेल्थ को भी इंक्लूड करना चाहिए। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं जो बढ़ रही हैं धीरे धीरे। तो ये आर्टिकल था मेंटल हेल्थ से रिलेटेड। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है लाइक झारखंड। देखो माइग्रेंट लेबर क्राइसिस हमने देखा कि 2020 में जिस तरीके से लॉकडाउन लगाया गया था उसके बाद में लोगों ने अपने घर छोड़ दिए, मतलब अपने जॉब से जान बचाने के लिए कैसे जैसे करके वो घर पहुंचे थे। तो वो जो प्रॉब्लम थी उसके बाद में इतना इशू क्रिएट हुआ, जैसे आप समझ सकते हो कि एक तरीके से जो लोग सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स हैं, ठीक है, उनका बेनिफिट टाइम पे नहीं उठा पाए थे। जो लोग अपने जॉब्स को छोड़ करके जान बचा करके घर पहुंचे उन लोगों को टाइम पे खाना तक नहीं मिला था। तो वो जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर रही थी। तो ऐसे में यहाँ पर अभी झारखंड सरकार के द्वारा एक प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है जिसमें माइग्रेंट वर्कर से रिलेटेड जो डेटा है वो कलेक्ट करना, ठीक है, उनके टाइम टू टाइम अपडेट करना, उनके कहाँ पर वो सेटल्ड हैं, कितनी उनकी इनकम है, कब जाते हैं कब आते हैं। तो ये इनिशिएटिव झारखंड सरकार के द्वारा लिया गया है ना, तो बोला इसको हमें नेशनल लेवल पर इम्प्लीमेंट करना चाहिए, जिसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑलरेडी प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट कर रखा है, ठीक है, जिसमें एक पोर्टल बनाया जा रहा है और उसमें डेटा जो है वो मतलब एक तरीके से रजिस्टर करना अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो लोग भी काम करते हैं। इससे बेनिफिट क्या होगा, एक तो देखो जो वेलफेयर स्कीम्स है ना, जो भी गवर्नमेंट के द्वारा खाने से संबंधित चल रही हैं, उन स्कीम्स को इम्प्लीमेंट करना बड़ा आसान हो जाएगा। दूसरा, अगर प्रॉपर डेटा अवेलेबल होगा तो उन स्कीम्स को, उन पॉलिसीज़ को अपडेट करना बड़ा आसान हो पाएगा। तो ये चीज़ें क्या हैं कि हमारे सोसाइटी के एक वल्नरेबल सेक्शन को आप प्रोटेक्शन देने की बात कर रहे हो तो वो एक कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में आप प्रोवाइड कर पाओगे, ठीक है। अब अगर देखें तो ये देखो दिसंबर 2021 में safe and responsible migration initiative लिया गया था। इसमें आप देखो कि सबसे ज़्यादा वल्नरेबल सेक्शन कौन सा था माइग्रेंट वर्कर्स में भी, तो वुमेन वुमेन माइग्रेंट्स थी। तो आपको ये पता पड़ जाएगा कि किसको सबसे ज़्यादा रिस्क है, किसको ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है, तो उसके हिसाब से पॉलिसी मेकिंग भी बड़ी आसान हो पाएगी। दूसरा, जब कभी भी कोई एक इंडिविजुअल कमाने के लिए अपना घर छोड़ता है तो हमें भी पता है कि एक नेगेटिव एडवर्स सिचुएशन है तभी तो उसने घर छोड़ा है, और वहां जाकर भी उसको अगर क्राइसिस का सामना करना पड़े तो फिर बाद में फिर वेलफेयर स्टेट थोड़े ना हुआ, फिर कल्याणकारी राज्य की जो जो एक पॉलिसी है वो कहीं ना कहीं क्राइसिस में चली गई। अभी जैसे बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में कुछ माइग्रेंट्स मतलब एम्प्लॉयज़ थे, उनके लिए एक डेटा रिपोर्ट तैयार करनी थी, ठीक है। उस डेटा रिपोर्ट में अगर देखें तो उसमें बहुत सारे इन्फॉर्मेशंस की कमी थी। अब वहाँ पर अगर गवर्नमेंट के एंटिटीज़ में काम करने वाले इंडिविजुअल्स का ही डेटा अगर आपके पास में नहीं है या उसमें कमी है, तो आप कहाँ फिर बाद में दूसरे जो प्राइवेट सेक्टर के लिए काम करने के लिए जो माइग्रेंट वर्कर्स जाते हैं उसको टैकल कर पाओगे। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि झारखंड की सरकार के द्वारा ये जो स्टार्टिंग की गई है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चीज़ को हमें बाकी स्टेट्स को भी लर्न करने की ज़रूरत है।
ये जो सर्वे होगा ये बॉटम अप अफेयर होगा, मतलब कि लोगों से जा जा करके पूछा जाएगा कि भाई आप बताओ आपकी क्या प्रॉब्लम है, आप कहाँ रहते हो, क्या वजह थी, क्यों घर छोड़ा, वो सारी डिटेल उनसे ले लेंगे। तो उससे क्या होगा, कल को ना इस तरीके से कोविड जैसे कोई इशू आए तो उनको हम टैकल कर पाएँ। इसके अलावा अगर देखा जाए तो इस इन्फॉर्मेशन से लॉन्ग टर्म में ये बेनिफिट ये भी मिलेगा कि माइग्रेंट्स को किन तरीके की डिस्ट्रेसेस का सामना करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि टाइम टू टाइम आप उसको अपडेट भी तो करोगे सर्वे, वो जो आपका पोर्टल है, तो उससे आपको टाइम टू टाइम इंटरेक्शन का मौका भी मिलेगा, तो वो एक बेनिफिट हो जाएगा। और केवल प्रोग्राम इस तरीके से नहीं होना चाहिए कि हाँ जी एनरोलमेंट कर दिया काम खत्म, नहीं, एनरोलमेंट के अलावा माइग्रेंट वर्कर्स से टाइम टू टाइम उनका अपडेट लेना भी जरूरी है, जिससे कि एक रोबस्ट सोशल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर तैयार कर सके, चाहे फिर वो एजुकेशन हो, चाहे हेल्थ हो, इंश्योरेंस हो, कुछ भी हो, वो चीज़ें गवर्नमेंट अपनी तरफ से प्रॉपर मैनर में प्रोवाइड कर पाएगी। तो इस तरीके से ये दो आर्टिकल्स थे, दोनों दोनों का हमने डिस्कशन कर लिया है। Thank you very much.